हमसे ही साफ है के मैं एंसाइड हूँ, कैटलिक हूँ. मगए शहतने हिंदुस्तान का फेला अधरकार जनरलिस्त था, जो इराग, शाम, लेबनाड, पैलिस्टीन की रलाई में वार कोर्रिस्पोंडेंट बनके असी के जमाने में गया है। इस जंग की जो वहां पर हो रहा है, इसकी शुरुआत मेरे अपने आँकों देखी है। मेरी कलम से मैंने उसके बारे में लिखा है। क्योंकि मैं फैरा हिंदुस्तानी था, मेरा नजरिया, मेरा नुक्ते नजरिया है, कोई अमरीकी पत्रकार, कोई यॉरपिन, इंगलिस्तानी, साहापी वाला नहीं था। इसको मैं अंदर से जानता हूँ। और उस वास्ते मैं यहां पर जो आज कहूंगा टेरिज्टम के बारे में क्या कह सकते है। अचकर बोप फ्राइसिस खुलेयां डंकी की चोट कह रहे हैं यह ब्री बात है इसका प्रप मोला कि भार को के रहे हैं इसके बारे में थोड़ा सा यहां पे पांच साफूरिब में कहना मगए क्योंकि बाकी जो आप हजरात बोल रहे हैं या बोल चुके होगे शायद उस पॉइंट व्यू से ना बोले हों और वो यह है कि कहां पर क्या होता है और उसकास हिंदुस्तान में क्या होता है उसकास पुलिस पे सरकार पर ही नहीं गाओं में घरिप पर स्कूल कॉलेज इन्वर्स्टिस में लड़कों लड़कियों के उपर क्या होता है बुरा अच्छा या बहुत बुरा यहां आने से पहले गंटा पहले मैं जंतर मातर में था वहां पर भी एक मैपिक दी थी बड़ी तो नहीं थी बगर थी उसमें दो औरते थी दो मात थी एक मात थी वेमुला जो हाइदरबाद की उनिवर्स्टी में पीएसडी की डिग्री ले रहा था और उससे खुदकशी कर ली थी चुकर उसके उपर जात को लेकर अपने आपको बड़ी जाती कहने वालों ने बखुर कहर रहा है उससे कुदकशी कर लोग अज़कार बाजापा मंत्री लोग मानने रहे हैं कि वो लड़का किस वज़ए से मारा कि वो दलित था कि नहीं उस मां का बेटा भी था कि नहीं एंदूसरी मात थी उ लड़का तो मर चुका था उसकी लाश वो देख चुकी थी सफर कर चुकी थी उसके आंसों सुख चुके थी दूसरी माती नजीब थी जो चालिस दिन से गाए को किसी को फता नहीं कहा है कर रिपोर्ट आई कि उसको बाज़ापा के ड़कों ने पिटाई कि है कि मरते हैं व यह दो माए माँ बैटी थी क्या उनके दिल पे गुज़र रही होगी कि दूसरे से कह रही होगी एक को हिंदी नहीं आती दूसरे को तिल को नहीं आती वगर आंसों दोनों के एक है एक गाए बलड़का एक अगड़ की गिलाश का आईएस से दाइश से क्या कनिक्शन है यह मैं जोडने की बात करना हूँ क्योंकि आज हम देख रहे हैं कि एक चीज होती है उसका रियाक्शन उसके टक्राओं में दूसी चीज कैसे बढ़ती है दरिश आएगा और इंशालला जैसे कहा गया दो अपने भी नहीं तो तीन अपने में खत्म हो जाएगा फिर शाथी होगा योरप में क्या हुआ है एक नया राइट विंग खड़ा हुआ है एक नया नैचलिजम खड़ा हुआ है जिस दाइश के मुकाबले में वो खड़ा हुआ है उसी दाइश के बनाएवे रेफुजिस को आने से मना करना है उसी का हुआ दिखाके उसी आईस का हुआ दिखाके उसी का रेडिकलाजेशन के आप लोंके बच्चों के ओपर क्या हो रहा है उसको दिखाकर यहां पर संग का एक ज्यादा बड़ा भूत खड़ा हुआ है आज के प्रदारमंत्री भी प्रदारमंत्री उसी काले महौल की वज़ा से बन पाए उसी वज़ा से आज जेन्यू में क अबिवड़ा ज़गा है उसी की वज़ा से दाएश का हवा दिखाके उसका रेडिकलेक्शन दिखाके कोई दिखाके यह पांच दड़के के रवला से जो मेरा अडॉप्टेट प्रांथ है ना हादा हूँ वहां से कि वह जा रहे हैं उसके दिखाके किस तरीके से पुलिस क तर्व उसके जादा इंड्यूस्ट टेरर और उसके बाद एक स्टेट किस तरीके से इनकी कड़ियां आपस में जुड़ती हैं बनती हैं दोर से हागे दिखलती हैं इसके बारे में हमको सोचना है इसके बारे में भी होना है